हेलो स्वेंट्स कैसे हैं आप सब लोग आज हम एक चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है लेजर अगर आप लोगों ने लेजर शुरू करने का सोचा है और जर्नल अभी तक नहीं किया है तो I would request you all कि सबसे पहले जर्नल को अच्छे से खतम कर दो क्योंकि लेजर जो बनता है वो जर्नल से ही बनता है तो अगर आपको जर्नल ही नहीं आता तो आप लेजर नहीं बना सकते हाला कि मैं आज की क्लास में आपको लेजर कैसे क्रियेट किया जाता है जर्नल एंट्री की लेजर पोस्टिंग कैसे की जाती है और लेजर के बारे में जीरो ट्वे सारी इंफोर्मेशन दूंगा तो वीडियो एंड तक देखना ध्यान से यहां पर आई बटन पर क्लास में जर्नल का लिंक दे दूंगा तो अगर आपने जर्नल नहीं पढ़ा है ना क्लास पहले जर्नल सीख लो क्योंकि जर्नल और लेजर अगर आपको यह दो चाप्टर आ ग 11 ACCOUNTANCEY का लेजर तो समाज़ते हैं लेजर है क्या लेजर इस दुर्छ कॉल मिला के खाते बनाते हैं जहों जर्नल के अंदर हमने एंट्री पास कर दी कि अब उन तो यह चिस को उस असकांट में भेजेंगे, that is called ledger, यानिए classification of account. इन्टेफाइग, मेजरिं, रिकारडिं, क्लासिफाइग अर्पाइग अर्डेग, तो यह आपका class ledger है. When transactions are recorded in the journal, Journal को नो original book of entry बोलते हैं, या primary book बोलते हैं, Journal को original of, Class book of original entry, या primary book बोलते हैं, These are transfer or posted, इसको क्या बोलते हैं, Class? Posted to their respective account in ledgers. तो जब हम general entry तो हमको आता ही है, Like हमने business में पैसा लगाया, तो पैसा लगाने के entry क्या होती है? Cash account debit to capital, तो अब मुझे दो खाते बनाने पड़ेंगे, एक बनाना पड़ेगा cash का, एक बनाना पड़ेगा capital का, एक बनाना है किसका? Cash का, और दूसरा बनाना है capital का, तो cash से related सारी चीजे जिजे चैश अकाउंट में, और capital से related सारी चीजे, Class, कहां जाएँगी? capital account के अंदर, ledger is also called secondary book, ledger को हम लोग secondary book भी कहते हैं, ledger को कहते हैं, secondary book, it shows the closing balance of an account, तो यह हमेशा शो करता है, किसी भी account का closing balance क्या बच्चा है, right, जैसे cash, कितना हमारे पास cash बच्चा है, कितनी हमारे पास capital है, यह सब तभी पता चल पाएगा, जब हम उसका ledger बनाएंगे, तो सबसे पहली चीज जो सबसे इंपोटेंट है वह है जर्नल, जर्नल से ही क्या बनता है, लेजर जो मैं आज सिखाऊंगा, without journal, लेजर नहीं बना सकते, जर्नल से बनता है लेजर, तो अगर यह आ गया तो लेजर कुछ भी नहीं है, और मैं बता दो, मैं दो पार्ट में इसे कर जंगा मतलब कल इसका last होगा बिसमौ कल आपका यह जर्पूरा खतम हो जाएगा, भैर देन आपका ट्रा बाल लेजर से ही बनता है ग्ag है तो अगर अगर आपको जर्नल ऑगया तो लेजर दाल बनता है लेजर था बीजर और ट्रायल बेलेन्स तो मॉस्ट उस्ट लेज् से बनाते हैं क्या, बट लेजर और ट्राइल बालन्स इजी है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से हो जाएगा, यह प्रोसेस है, यह स्टेप्स होता है, किसी भी फाइनल अकाउंट, फाइनल अकाउंट का मतलब वही फिनांशल स्टेटमेंट्स, आपका प्रोफिद लॉस अकाउं यह side है, left-hand side debit, right-hand side is credit side, यहां से start हो गया credit, यहां से start हो गया debit, किसी कभी अकाउंट खाता ऐसे बनता है, सबसे पहला कॉल्म है date, कि किस date को transaction हुआ है, date, कि इस अकपका है यह, ठीक है, फिर particulars, फिर आता है class amount, date particulars amount, date particulars amount, date particulars amount, अब आउंट से पहले कॉलम है इसका जर्नल फोलियो, यह रियल लाइफ में पेज नंबर लिखने के कामाता है, तुम्हें अभी इससे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ लाइन छोड़ देना इसके अंदर भरना कुछ नहीं है, सिर्फ लाइन्त में ट्वल्त में मतलब इस जर्नल की पोस्टिंग कौन से पेज पह है, मैं तुम्हें आगे चल के बताऊँगा, बस इतना ही इसका मतलब है, और कुछ नहीं है, और कुछ नहीं है, पेज नंबर होता है, तो क्या क्या लिखते है, डेट, पर्टिकुलर्स, अमाउंट, यह क्रेट अमाउंट और यह है क्लास आपका, डेट अमाउंट, किस डेट को हुआ, क्या इटम है, अमाउंट कितना है, जर्नल फोलियो में सिर्फ पेज नंबर, लेजर में आता है जर्नल फोलियो, F-O-L-I-O, जर्नल फोलियो, और जर्नल में आता है लेजर फोलियो, ठीक, यह हो गया क्लास और बच्चा 12 में जाने के बाद भी उसको लेजर में दिक्कत आती है, लेकिन आज की इस क्लास के बाद मेरे किसी स्टुएंट को कम से कम लेजर पोस्टिंग में दिक्कत तो नहीं आएगा, चलो, अब मैं तुम्हें सिखाता हूँ, ठीक है, मालो बिजनेस में पैसा लगाया मालो क्लास की बिजनेस में कैपिल इंडिड्यूस किया, तो आप एंट्री क्या पास करोगे, कैश अकाउंट डेबिट, टू क्यापिटल अकाउंट, ठीक है, अब बच्चों की तरह सीखना ठीक है, मालो सौ रुपह है, ठीक है, अब डेबिट की जगे में बोलना है, क्या क्लास में, कैश अकाउंट में टू क्यापिटल, कैश अकाउंट में क्या होता है, टू क्यापिटल, मैं तू क्या रहा हूं, कैसे जर्नल से लेजर बनाया जाता है, अचा, मैं थोड़ा से तुमको और बता दू, जो यह अपने फॉर्मेट देखा है, लेजर का, यह किसी भ पड्विदूलोस Amount, फिर पड्विदूलोस Amount, ठीक है, पिपर में Altराफ चोड़ भी दो, तभी नंबर नहीं कर ते कृते, आप अब डबिट साइड जो चीजे होती है, वहां पर 2-2 कर आता है सब, 2-2-2-2, तू-2-2, ऐसे कर के, 2-2 पर जो credit side आता है class, वहांपे क्या लिखते है? By By By.. By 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 ठीक है तो इस तरीके से debit side को बोलता है, to side कुछ बच्चे पढ़ते पढ़ते बोल देते हैं, debit side कo two side और credit side को क्या बोलताए है? By side debit side 2 side left side credit side by side right side चलो, अब मैं तुम्हें लेजर पोस्टिंग सिखा रहो हूँ, यही जर्नल, अब हम इसका करेंगे लेजर, तो ध्यान से देखना, आपने बिजनेस में पैसा लगाया, तो जनल एंटरी क्या होगी? cash account debit to capital account, right? cash to capital, तो तुम्हें दो अकाउंट बनाने सबसे पहले, एक तो cash account बनाना है, debit credit, और एक account बनाना है, capital का, debit credit, ठीक है? मैं date particular amount, मालो ही date हुई है, एक जन्वरी को, right? एक जन्वरी की date को, okay? चलो, तो अब हम इसकी लेजर पोस्टिंगे, अगर तुम्हें एक एंटरी की पोस्टिंग सीख ले तो तुम सभी एंटरी की पोस्टिंग सीख लोगे, एक आगया, सब आगया, तो cash account में, debit क्या बोलो 100 रुपए, एक जन्वरी को, date particular amount हो गया, एक जन्वरी date, two capital particulars, amount है 100 रुपए, तो cash में, two capital, right? cash में, मेरे साथ साथ बोलो, मूँ खोलो बेटा, बोलो, अगर सीखना है, तो आपको बोलना पड़ेगा, cash account में, two capital, तो sir, capital में क्या होगा, buy cash, capital में क्या लिख दोगे, buy, buy तो date particular amount, तो आप entry cash में, two capital, capital में, buy cash, फटा फटा बोलो, cash में, two capital, capital में, buy cash, cash में, two capital, capital में, buy cash, cash में, two capital, capital, buy cash, cash में, two capital, capital, buy cash, यह बता हूँ बोलो आपके, ताकि आपके जुबान पे चड़ जाए यह, है ना, चड़ जाए आपके जुबान पे, और कोई भी एंट्री हो, आ यहांभी देखो, cash debit हुआ है, capital यहांपे credit था, देखो, capital यहांपे credit हुआ है, this is called ledger posting, अभी यहां खतम नहीं हुआ, एक दो एंट्री और में दिखाताँ आपको, फिर में कोश्चिन करा हूँगा, उसके थुरू भी करेंगे, राइट, अचा, पैसा बैंक में जमा किया, पै bank account debit to cash account, अगर आप पैसा बैंक में जमा करते हो, तो आप entry क्या पास करोगे, bank account debit to cash account, अब मेरी बात ध्यान सुनना, दो अकाउंट बनेगा, एक बनेगा bank का account, एक बनेगा cash का account, ठीक है, सुनो मेरी बात, अब डेबिट किया बोलोगे, मे, debit किया बोलोगे, मे, bank account में to cash, त बात जन्वरी को, तो bank account में to cash, bank में to cash, bank में to cash, और cash में by bank, cash में क्या लिगद होगे, by bank, 200 रुपए, bank में to cash, cash में by bank, bank to cash, bank में to cash, cash में by bank, bank में to cash, cash में by bank, इस तरीके से class आप entry बनाना सीख जाते हो, रight? चलो, अब मैं तुम्हें एक और एंटरी बना कर दिखाता हूं आपने rent paid किया 10 February को, अगर आपने rent pay किया, तो entry क्या करते हो, rent account debit to cash account, मानलो 50 रुपए, 50 रुपए, 2 account बनेगा, किस-किस का, एक बनेगा rent का account, और एक बनेगा cash का account, ठीक है, तो update किया है 10 February, तो rent में क्या लिखोगे, to cash, debit के जागे में, rent में to cash, cash में, rent में to cash, cash में buy rent, 50, rent account में लिखोगे to cash, तो लिख दिया to cash, और cash में क्या लिखोगे फिर buy rent, rent में to cash, cash में buy rent, यह हो गया class आपका ledger posting, okay, कोई भी journal entry हो, आप उसकी posting इस तरीके से कर सकते हो, easy way में, okay, आगया class समझ, तो यह होगया class, लेजर पोस्टिंग, किसी भी journal का, अचा, यह तो simple होगया class, अगर यहीं पे, मैं आपको बोलूँ, कि यह compound entry है, और आप उसकी posting कर रहे हो, compound entry की, like आपने 10 रुपय का समान उधार बेचा, cash account debit, और आपने 15 रुपय का, sorry, 10 का नगत बेचा, 15 का उधार बेचा, dator's account debit, 2 sales, कितना होगया class, 25, cash debit, dator debit, 2 sales, आपने यह entry पास की, cash debit, dator debit, 2 sales, चाहिए, तो अब यह compound entry है, यहाँ तीन account open होगे, कौन कौन से, सबसे पहला cash account, दूसरा account बनेगा, dator's account, तीसरा account बनेगा, sales account, तीन account बनेगा, यह होगा credit, credit, debit, debit, credit, debit, cash account, dator account, sale account, सुनो मेरी बात, cash में, dator में, debit क्या बोलते हो, में, cash में, dator में, two sales, तो cash में, two sales, debtor में, two sales, तो cash में, two sales, जो भी data, डाल दे का. Cash में, two sales, 10. क्व Computer के सामने किड़ें, 10. Dator में, two sales, क्व collaborative खेँए, 15. क्व Чरश के सामने, कितना है, 15. चैश में, debtor में, two sales, तो sale में क्या लिखोगे? By cash, by dators. तो सेल में क्या लिखो के थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, एक बार सीख गया ना, जीवन भर का कलेश खतम. कैश में डेटर में टू सेल, सेल में बाई कैश, बाई डेटर्स, जो भी डेट होगा, इस तरीके से, आपको कमपाउंड एंटरी की भी पोस्टिंग आनी चाहिए, तो क्लास आपको देखो, अगर आपको एंटरी पता है, अगर आपके एंटरी ही गलत है, तो पोस्टिंग भ की आपको सही हो जाएगे पोस्टिंग कोई का थे है लेजर पोस्टिंग इस एंट्री को उठाक capability में ढालना ही लेजर पोस्टिंग सब का अग का अगाउट बन जाएगे तो एक ट्रांज usually एक ट्रांजेक्शन में तुम थेन अगाउट बना giant तो किसी कोश्चिन में पंदरा ट्रांजक्शन है तो लगभग तीस अकाउंट आप मान के चलो वहाँ बनाने पड़ेंगे तो पेपर में यह कोश्चिन आता है ज्यादा पॉइंट से तो बहुत बड़ अकाउंट बन जाएगा बहुत सारे अकाउंट बन जाएगे और सबको टोटल भी करना पड़ेगा तो यह तो आपने पोस्टिंग सीख लियागे सर पोस्टिंग कैसे करते हैं जनल एंट्री का अब एक काम करें इस इस काल्ड बैलेंसिंग ठीक है बैलेंसिं का मतला बाबर-बार करना मैं तुम्हें धिखाताहां माल लों तुमने एग काउंट बनाया है इस विंकान बनाया देट–पर्ट्रिकृव्लर–पर्टु समयंग्ड और एक कोई भी अकाउंट माल लेते हैं यह कोई भी अकाउंट यहundert। बैलन्सिंग का मतलब क्या है कि पहले देखो दोनों में से बड़ी साइड करेड साइड अब हम एक काम करने वाले बैलन्सिंग सबसे पहला काम बैलन्स मतलब तर राज उसे बराबर बराबर करना अब मुझे बताओ यह Da будет साइड यहे qred side PlayStation600 बड़ी है कितना है 50 represent follows एक सब्सक्राइड थो निस कही दे़ें हैं कि मैंने कि इतना लास्ट में बचा घकए माउलो की काुंख काउंट है शली मा प err杉ल प्लुंफ यह कौनसे अकाूंट है क्वैले काउंट है काउंट मेरा क्वैया व्हा है के पता है थे क्रेद माईनस होता है ठेक है? अब एककंच मेंसे सारी शीजे घटा दो, 30,40,50,60, У cancel się 60 गटा दो, ठेक है? तो कितना बचेगा, 95 सिक्स्ट मेंसे 60 गटा दो, कितना बचेगा? 95, okay 음악 15 है 60 गटा दो, 15 है 95, तो यह 95 आता है, इसको लिखते है xyyyyyyum balance CD, CD का मतलब होता carried down, मतलब यह इस साल का, यह इस महिने का जो closing है, CD है, वो अगले महिने का, माललो 31 जन्वरी, 31 जन्वरी का जो closing balance है, वो अगले महिने, यानि की 1 February को बन जाएगा opening balance, 2 balance BD, कितना है क्लास, 95, तो जो पिछले साल का closing है, वही आपका इस साल का opening बन जाता है, अच्छा, अगर यह side बड़ी होती, हाला कि cash account में तो generally receipt हमेशा जादा ही होता है, लेकिन अगर यह side बड़ी होती, तो यहां आता 2 balance CD, फिर अगले साल बन जाता है, यह by balance CD, आपने एक वर्ड सुना होगा, तीचर से कहते होगा, इस साल का closing है, वही अगले साल का opening है, भई मैं आज साटर बंद करके जारा हूँ, मेरे गल्ले में सौरबे पड़े है, तो कल आओंगा, तो सो ही तो मिलेगा मुझे, तो यानि कि इस साल का closing है, वह अगले साल का opening है, अ यह हमारा closing balance है, अब आपने एक प्राक्टिकल, अगली क्लास में और भी क्लास में और बी क्लास करेंगे, लेकिन आज मैंने क्लास कोशिण रखाया इसके रएक हटे का डेटा है, वन वीक का, और हमें इसका जर्नल भी बनाना है, हमें इसका लेजर भी बनाना है, अगे, अम पाईना जर्नल के, तुम लेजर नहीं बना सकते तो तुमें जर्नल पहले बनाना पडötगा फिर प्र झाके तुम लेजर बनाओगे, रएट, तो यहापे एक अप्रिल को क्या हुआ है, क्लास, एक इंट्द्द्द्द्द्द्द्द्द् थो लाख को आपने लखए नरु इंटेड्यूस कापिटल दो लाग, तो आप एक काम करो, पहले तो जर्नल बना लो, एक फॉर्मेट बनाओ जर्नल का इस तरीके से, बना लिया फॉर्मेट, एक एक अपरिल, को आपने इंट्रीूस किया कापिटल, तो आप एंट्री क्या पास करोगे, कैश अकाउंट डेड़िट टू, नरेशन वगएरा क्लास आप लिख ले ना, क्योंकि मुझे हाँ थुड़ा सा फोकस करना है लेजर पर, दो लाग, दो लाग, थीक है, फिर एक अपरिल के बाद, एक अपरिल के बाद, अगली एंट्री, Cash deposited into bank 25,000, 3 April, 3 April, आपने पैसा जमा कर दिया bank में, पैसा bank में जमा करोगे आप, तो bank का balance बढ़ेगा, cash का गटेगा, bank account debit to cash account, 25,000, 25,000, अगर आपने हर entry सही करी है, तो इसकी पोस्टिंग भी सही होगी, मैं तो मैं दिखाऊंगा कितने account बनेंगे इसमें, फिर तीन तारिक के बाद, चार तारिकों पर्चेस किया मदन से 35,000 का, उधार खरीदा जारीची बात नाम लिखाए, तो अगर आप समान उधार खरीते हो, उधार खरीते हो, तो एंट्री क्या होगी, पर्चेस अकाउंट डेबिट, पर्चेस अकाउंट डेबिट, तू मदन अकाउंट, पर्चेस तू मदन लिखलो नी तो, कितना अमांट है क्लास, मदन से खरीदा कितने का, 35,000 का, 35,000, आप बनाओना जर्नल बना लो, एक बार बनाना सिखाता हूं आपको, चार अपरिल हो गया, पर्चेस तू मदन, फिर 6 अपरिल को नगद बेचा, 54,500 का, समान बेचा आपने 54,500 का, 6 अपरिल को, कैश अकाउंट डेबिट, तू सेल्स अकाउंट, कितना है क्लास, 54,500, 54,500, ठीक है, साथ अपरिल को आपने मदन को 35, 25,000 रुपे दे दिया थू बैंक अकाउंट, आपने कितना क्लास दिया है, बैंक अकाउंट से दिया है, 35,000 रुपे थू बैंक अकाउंट, आपने बैंक अकाउंट से 35,000 रुपे दे दिया, ठीक है, मदन तू बैंक, मदन अकाउंट डेबिट, तू बैंक अकाउंट, कितन 35, 35, 7 April, ठीक है? तो यह हमने पूरा का पूरा एंट्री कर ली, अब हम एक एक करके अकाउंट बनाएंगे सबके, एंट्री तो हमने करी ली, जनल एंट्री, लिख लो आप इसे, और अब हम इसका अकाउंट बनाएंगे, एक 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 खाता बनाएंगे, तो सबसे पहला एक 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 ए जोड ना देना. अरे क्यास चार वार रहेगा तो चार वार अकाउंट बनाओगे, नहीं, चाँच नीज़ ड़ंगे तश लाख एक रोड भनेगा उसे में पेज़ देना. एक परचेश अकाउंट बनेगा, एक रचेश एक बनेगा मदधन. तो पर्चेस, पर्चेस अकाउंट, एक बनाओ मदन अकाउंट, तिन तिन चार चार लाइन बहुत है, दो दो लाइन तिन तिन लाइन इस इनफ, अच्छा, इसके बाद, और कॉंसा मदन भी हो गया, देखते हैं पर पर्चेस हो गया मदन, फिर कैश, कैश तो अलड़ी बना बना पड़ा, फिर सेल बनाओ, मदन अलड़ी बना पड़ा है, बैंक अलड़ी बना पड़ा है, तो बस एक चैस के बाद, सेल्स बनेगा, यह कैश, सेल्स, मदन हो गया, सेल्स, बस यह दू अकाउंट के जरूतन इस अटा दो, तो दो और एक दू तीन चार, छै, टूटल क होते हैं, तो कितने सारे पॉइंट अकाउंट बनते हैं, चलो, अब ज़रा ध्यान से देखना क्लास, हम इसके पोस्टिंग करेंगे, तो cash में two capital और capital में buy cash, तो cash में two capital, cash में two capital, capital में buy cash, cash में two capital, और capital में buy cash, हो गया, cash में two capital, cash में two capital, capital में buy cash, एक कड़ा बेट दूसरे का क्रेट, next entry, bank to cash, bank में two cash, cash में buy bank, क्या बोला मैंने, bank में two cash, bank में two cash, और cash ही रह, cash में, cash में buy bank, bank में two cash, और cash में buy bank, ठीक है, okay, फिर purchase to madan, purchase में two madan, और madan में buy purchase, purchase में two madan, purchase में two madan, purchase में two madan, तो madan में buy purchase, purchase में two madan, और madan में buy purchase, ध्यानकना, purchase में two madan, और madan में क्या लिखोगे, buy purchase, purchase में two madan, madan में buy purchase, आगे बाद समझ सबको, ठीक है, purchase में two madan, और madan में buy purchases, चलो, आगे देखते हैं इसकी बाद, एक ही करके सारी entry की posting करने ही बस आपने, यह हो गया, यह वाला भी खतम, cash to sales, cash में two sales, cash में two sales, किन तारिकी entry है, 6 तारिकी, 6 तारिकी, cash में two sales, 24,500, और sales में यहाँ sales, cash में two sales, sales में buy cash, cash, 24,500, cash में two sales, और sales में buy cash, cash में two sales, और sales में क्या बनगे आपका, buy cash, done, चलो, अब लिखते हैं और कॉंसे entry है, madan to bank, 35,000, तो madan में two bank, bank में buy madan, तो madan में लिखो two bank, madan में two bank, और bank में, here a bank, buy madan, by madan, 35,000, खतम, एक एक करके, हमने सारी की सारी जो journal entry है, जो हमने सीखा था इससे पिछले वाले chapter में, 7 में, आज हमने एक ही करके सब की posting कर दी, this is called leisure posting, अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम सब को बराबर बराबर करेंगे, तो cash की कौनसी side body है, पहले मुझे बताओ, cash की कौनसी side body है, बच्चो, cash की कौनसी side body है, मुझे बताओ, यह totaling कर रहे हैं, तो यहागा 2,054,500, अब उसमें से, अब जो side body है, वो दोनों तरफ लिख दो, 2,054,500, तो यह जो भी बचेगा, यह बचेगा class, मानलो यह महीने का ND है, 30 April को, जो यह बचेगा, यह बचेगा by balance cd, मैंने क्या कहा था, जो भी closing balance बचता है, उसको cd बोलते हैं, 2,054,500-2500, 229,500, और यही cd, 1 April, 30 April होगा 1 May, एक मही को क्या बन जाएगा, 2 balance bd, 239,500, जो इस महीने का closing है, वो अगले महीने का opening, अभी समझनी आया, और आगे चलो समझा जाएगा, capital account की totaling करो, बड़ी side काउन सी है, capital account में, 12,01,200,000, तो यहां पे 30 April को मतलब महीने के end में, 2 balance cd, 2,00, तो यही cd, WhatsApp 6 Сवी 1 महें को की भंगं जाएगा by balance BD देखो तुम्हें closing में c d there और हही अगले महीने नीचे क्या भंगंगा BD SI class कई कई महीने तक के capital account नीचे नीचे बंता चला जाएगा इस महीने का closing है वह अगले महीने का opening बनेगा ACHHA bank account देखो bank account की 220 bank account की totaled ज्टरफ्टर बैलेंसे को नेग्टिव बैलंस बोलते हैं क्यों आया कितना पंचिस गया 35 तो बैंक का बैलन्स नेगटिव चलागे इसको ओर ड्राफ्टर बैलन्स बोलते हैं तो 30 April को जो ये closing balance है, इसको क्या बोलेंगे? Two balance CD, फिर एक मही को ये closing balance है, opposite side क्या बन जाएगा? By balance BD, 10,000. तो जो CD है वो opposite में BD बन जाता है, हर जगे हम सेम काम कर रहे है, इसका भी देख लो, purchase की totaling करो, ये 35, इधर साइड की totaling भी 35, तो balancing figure 35 बच रहा है, 30 April को, 30 April को क्या लिखोगे? By balance CD, फिर एक मही को क्या बन जाएगा? To balance BD, जो इस साल का CD है, वो अगले साल क्या बन जाएगा? To balance BD. तो इस तरीके से हम लोग लेजर बनाते हैं, सब का खाता बनाते हैं, close करते चले जाते हैं, अब अगर आप औरली एंट्री कर लेते हो, मालब आप टैलेंट आगया, आपने दिमांग सुझेश च्च्च्च to capital cash, to capital capital buy cash, तो बिना एंट्री बनाया भी खाले बोस्टिंग कर सकते हो, okay? माधन की totaling करो, तो माधन का ओन्साइट बड़ले को, माधन का ये दोनौ कलिएर अब बात ध्यान समझते हैं, लेका माधन का कोई भी बालएंस नहीं है, माधन से हम्में करीदा था 35 ऐजार का और 35 जार रुपर चेक से पहमेंट कर दिया når कोई भी बालएंस नहीं हुछ सना कुछ ना लेना ना कुछ देना अब बात करते हैं सेल्स का यह है 54 500 यह है 54 500 तीस अपरिल यह अपरिल मंथ के end में आएगा 2 balance cd 54 500 एक माई को यही cd बन जाएगा by balance bd 54 500 यह cd अगले उसमें तो इस तरीके से हम लोग लेजर अकाउंट बनाना सीखते हैं कि लेजर करते कैसे तो जर्नल एंट्री अगर आपको पता है तो आपको सिर्फ प्रैक्टिस करने है यह ऐसी कोई चीज नहीं जो बहुत कोई बड़ी चीज है बस जर्नल से दिख देक्ट कि लेजर बनाना है तो परचेश की वेजर की मशीन लेचने की उषिल वेचने की पेड़ी की जो भी ऐंट्री अगली क्लास में एक ऑर बड़ा कोसिंदे लेगे उन सब कर जर्नल बनाएंगे फिर उनसब कर लेजर बनाएंगे टर का बालेंगे पिर इसके बाद में पढ़ाउगा ज़िए तक पर K2Z क्लास आपका पूरा सेलवस अकाउंट इगो यहाँ पर आपको मिलेगा डेली बेसिस पर देखो वीडियो जाती हैं साम को पांच बजे तो प्लीज चैलल को सब्सक्राइब कर लो अपने शेयर करो सारे दोस्तों में मिलते नेक्स वीडियो और तक लिए टेकर बाई बाई